तो आज हम करेंगे पेज नमबर 10 ओके तो अपने बुक ओपिन रखेगा पेज नमबर 9 ठीके हम अपने लास्ट क्लास में कंप्लीट कर चुके थे तो आज हम करेंगे पेज नमबर 10 पेज नमबर 10 मयाजिग देगा तो आज हमम कारेंगे, पेज नमबर 10 पर आपको क्या दिया हुआ है आपको क्या करना है तो चलिए, स्टाट करते हैं,还 The objects and Match with the same collection आपको क्या करना है सबसे पहले counting करनी है ठीक है count करेंगे हम objects को और फिर same collection है उनको match करतेंगे ठीक है ठीक है ठीक है फर्स्ट इस यह रहे कि 1 2 3 4 कितने kittens हैं यह 4 तो अब इस वाले साइट से देखें इस वाली रो में यहां पर है red 1 2 3 4 तो यह दोनों ही 4 4 हैं दोनों को same quantity है same collection है इसलिए हम दोनों को कर देंगे match ओके next 1 2 3 4 5 & 6 कितने candies है 6 और 6 quantity है यहां पर ice cream की 1 2 3 4 5 & 6 ठीक है तो candies को मने match कर दिया ice cream से the next one butterflies कितने हैं काउंट किजे 1 2 3 3 3 butterflies and 1 2 3 3 flowers then match it okay next one is 1 2 3 4 5 5 apples है then 1 2 3 4 & 5 orange same collection then match it okay next heads आपको देंगे यहां पर 1 2 3 4 5 6 & 7 okay and shots कितने हैं यहां पर 1 2 3 4 5 6 7 then match it okay तो page number 10 complete हो चुका है same इसी तरह से आपको भी अपनी book में matching करने है next हम करेंगे page number 11 more and less ठीक है क्या है our next topic more and less more की meaning होते हैं ज्यादा और less means होते हैं कम ठीक है जले start करते हैं tick the bookshelf that has more books more m-o-r-e more more means ज्यादा तो हमें tick करना है जिस bookshelf में ज्यादा books है जल्दे से देखिए जी तो हम देख रहे हैं कि इस bookshelf में ज्यादा books है more books है then हमें इसे क्या कर दिया है tick okay next tick the fish pot that has less fish in it यह देखिए two fish pot दी हुए है आपको आप देखिए less का है रहे है l-e-double-s less less means come तो जल्दे से पह जानी कौहन से box में कम है यहां तो देखिए four fish है यहां पर two fish है then less किसमें है spot में then हम इसे tick कर देंगे the next one tick the tree that has more fruits on it more fruit more these are this this one then tick it okay because यहां में कितने mangoes है five mangoes हो यहां में कम दिखाए देखिए see less then हमने यहां टिक किया next tick the cake that has less candles less यहां कम तो कम candle किसे एक केक पर है इस पर then tick it okay यह भी आपको complete करना है class time में next आता है हमारा page number 12 remember numerals one two nine तो यानि अब आपको क्या करना आपको remember करना है याद करने है numerals one two nine तक okay अभी आपने काउंट टे किना one two three four बो नॉमनल्स देखिए चलिए उलती से हम रीडिंग कर लेते हैं the first is one देखिए one cake है चिक है मैंने काउंट किया one two one numeral क्य होता है है आपको one चिक है इसका नीम क्या है नंबर नीम ओने one then one two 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 one two three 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 आपको न्यूम्रल भी दिया हुआ है और नंबर नेम भी दिया हुआ है ठीक है आपको दोनों दोनों learn करने है और read करने है one two three four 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 one two three four five yes five f i v e five one two three four five six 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 one two three four five six seven seven s e v e n seven one two three four five six seven eight eight e i g h t eight one two three four five six seven eight nine nine n i n e nine अपके students तो आपको भी one one two nine तक न्यूम्रल से भी लिखने है और नंबर नेम भी लिखने है अपने कॉपी पर ओके आपको यह वार्क अपनी कॉपी पर करना है और इसे लहन भी करना है one two nine तक है नंबर नेम भी लिखना हो है न वन जी डबलू तू इस तरह से इसे नोट कीजिए अपनी कॉपी पर और लहन भी कीजिए ओके students thank you have a good day